प्रश्न नंबर सात करेंगे, एक विद्यालय में कक्षा आठवीं के सभी विद्यार्थियों ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष में 2401 रुपए दान दे दिए। प्रत्येक विद्यार्थी ने उतने ही रुपए दान में दिए जितने कक्षा में विद्यार्थी थे। कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पे हमें बताया गया है कि जो कक्षा आठ है, उसके अंदर जो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष के अंदर इतने रुपए जो हैं 2401 रुपए दान किए गए हैं। अब जो ये जो दान किया गया है, ये भी बताया गया है कि कक्षा में जितने विद्यार्थी थे उतना ही दान किया गया। मान लो कक्षा में अगर 40 विद्यार्थी, कक्षा में अगर 40 विद्यार्थी हैं तो हर एक बच्चे ने 40-40 रुपए लिए। ये अभी हम मान रहे हैं, अभी हमें बिल्कुल भी पक्का नहीं पता, वो भी हम निकालेंगे। अगर मान लो कक्षा में पिछहत्तर बच्चे थे तो हर एक बच्चे ने पिछहत्तर रुपए दान दिया। तो अभी हमें यही नहीं पता कि कक्षा में विद्यार्थी कितने हैं, कितने बच्चे हैं कक्षा में, हमें यही नहीं पता। जब हमें ये पता चल जाएगा कक्षा में कितने विद्यार्थी, तो हमें ये भी पता चल जाएगा किसने कितना, मतलब कि हर विद्यार्थी ने कितना दान दिया। तो हमें इसमें निकालना क्या है, कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या हमें निकालनी है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे माना कक्षा में, ऐसे हम लिख लेंगे, माना कक्षा में कुल विद्यार्थी है x, दान की गई राशि है x गुणा x। अब हमने यहाँ पे x गुणा x क्यों लिखा, क्योंकि जितने विद्यार्थी हैं और हर एक ने उतनी ही राशि जो दान की है, तो जब विद्यार्थी x हैं तो राशि भी उन्होंने कितनी दान करी, x ही दान करी। मान लो अगर 10 विद्यार्थी है तो 10 ही राशि दान करी, तो हम 10 गुणा 10 लिखते हैं। लेकिन अभी तो हमने ये मान लिया कि विद्यार्थी x है तो राशि कितनी दान करी गई, x गुणा x। और जो राशि दी गई है टोटल, कुल राशि जो दी गई है, यहाँ पे हम लिख देंगे कुल दी गई राशि कितनी है, चार हजार, दो हजार चार सौ एक रुपए। तो हम ना, हमारा जो x गुणा x, जिसको हम बोलेंगे x का वर्ग दो, यानी कि x को दो बार गुणा करेंगे तो हमारा x का वर्ग दो आता है। तो हमें ये निकालना है। अब x का वर्ग दो है तो हमारा है जो कुल राशि है दो हजार चार सौ एक रुपए, तो हम x इधर रखेंगे। ये जो हमारा वर्ग है इसको हम इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। अब जो है हम इसका वर्गमूल निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम जैसे हमने पहले अभाज्य गुणनखंड के द्वारा हमने इसको किया है दो चार जीरो एक, पहले हम सात से कर देंगे, सात या इक्कीस, फिर ये हमारे इधर चला जाएगा, फिर सात चौक अट्ठाईस, फिर सात या इक्कीस, फिर हम इसको सात से करेंगे, सात चौक अट्ठाईस और हमारा आ जाएगा यहाँ पे सात नीम तिरसठ, फिर हम इसको सात से करेंगे, सात सात उनचास, फिर सात एकम सात, तो कितना आ गया हमारा, सात आ गया चार बार। तो हम लिखेंगे x और उसके बाद ये हमारा जो हमने हमने इसका जो निकाले हैं गुणनखंड वो लिख देंगे।
दो में से एक गुणनखंड हम निकाल लेंगे, सात गुणा सात हो जाएगा, तो सात गुणा सात कितना होता है, उनचास। यानी कि जो हमारा x निकला है वो कितना है, उनचास। इसका मतलब ये है कि जो x आया है वो आया है उनचास। तो हमारे कुल विद्यार्थी कितने हो गए, कक्षा में जो कुल विद्यार्थी हैं वो उनचास हैं। ठीक है, तो सबने कितनी राशि दी, सबने उनचास उनचास रुपए जो सबने दिए। इस तरह से जब हम x का मान निकाल लेंगे तो हमें विद्यार्थियों की संख्या भी हमारी आ जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से हमने प्रश्न सात करना। प्रश्न आठ भी हमारा जो है वो बिल्कुल इसी तरीके से हमने करना है। अब यहाँ पे देखो क्या दे रखा है प्रश्न आठ में, एक बाग में 2025 पौधे इस प्रकार लगाए जाने हैं कि प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पौधे हों जितनी पंक्तियां, पंक्तियों की संख्या है। यानी कि हमें जो है यहाँ पे पौधे इस प्रकार, एक बाग में 2025 पौधे इस प्रकार लगाए जाने हैं। किस प्रकार लगाए जाने हैं कि जितनी लाइन है, यानी कि जितनी पंक्तियां हैं, अगर मान लो 10 पंक्तियां हैं तो हर एक पंक्ति में 10-10 पौधे आएंगे। अगर पांच पंक्तियां हैं तो हर एक पंक्ति में पांच-पांच पौधे आएंगे। अगर 16 पंक्तियां हैं तो हर एक पंक्ति में 16 पौधे आएंगे। तो प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पौधे हों जितनी पंक्तियों की संख्या हो। पंक्तियों की संख्या और प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए। पहले तो हमें बताना है कि पंक्तियों की संख्या ही क्या है। जितनी पंक्तियों की संख्या होगी उतनी ही पौधों की भी संख्या होगी हर एक पंक्ति के अंदर। ठीक है, देखो प्रश्न आठ भी बिल्कुल प्रश्न सात के जैसा ही है। माना पंक्तियां, क्योंकि हमें पता ही नहीं कितनी पंक्तियां हैं, माना पंक्तियां एक्स, और प्रत्येक पंक्ति में कितने पौधे लगे हमें वो भी नहीं पता, तो हमने उसको भी एक्स मान लिया। और पौधों की जो संख्या है जो पंक्तियों में लगेगी, कुल पौधों की संख्या, यहां हम लिखेंगे कुल, इसलिए कुल पौधों की जो संख्या है वो x गुणा x, यानी कि जितनी पंक्तियां उतने ही पौधे। ठीक है, तो x गुणा x कितना हो गया, x का वर्ग आ गया यहाँ पे। ठीक है, और यहाँ पे हम एक लाइन और लिखेंगे, परंतु पौधों की जो संख्या हमें दे रखी है ना, वो हमें पौधों की संख्या दे रखी है कि 2025 हैं पौधे, लेकिन हमें ये नहीं पता कि कितनी पंक्तियां हैं और हर पंक्ति में कितने पौधे लगे हुए हैं। तो जो हमने x गुणा x किया है वो हमने एक तो हमारी हो गई पंक्ति, ठीक है, जिसको हमने माना था, और हर एक पंक्ति में जितने पौधे लगे हुए हैं वो भी हमने उसको भी x माना था, इसलिए हमने x गुणा x किया है। तो हमारा क्या आ गया, x का वर्ग। और जो कुल पौधे हमें बता रखे थे वो हमारे पास दो सौ, दो हजार दो सौ पच्चीस है। तो हमें x का जो वर्ग है, हमें इसको, इसका जो है हम वर्गमूल निकाल लेंगे। ठीक है, इसका जब हम वर्गमूल निकालेंगे तो हमें हमारा x आ जाएगा। तो इसको हम इसी तरीके से अभाज्य गुणनखंड से निकालेंगे। पहले आप तीन पाँच से भी कर सकते हो, अगर मैं पाँच से करूंगी तो पाँच चौक बीस, और यहाँ पे आ जाएगा, ये दो संख्या में एक साथ लेंगे तो आ जाएगा पाँच पचे पच्चीस, फिर आप पाँच से कर सकते हो, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच एकम पाँच, फिर आप इसको नौ से कर सकते हो, नौ ने इक्यासी, फिर आप तीन से कर सकते हो, फिर तीन से फिर एक। आप शुरू अगर आप यहाँ से जाओ ना तो यहाँ से भी आप तीन से कर सकते हो, स्टार्टिंग हम तीन से भी कर सकते हो क्योंकि पीछे ये जो पाँच है हमारा तीन से भी चला जाएगा। तो हमारा आ गया, अब यहाँ पर हम इसको तीन से करेंगे, नौ से नहीं करेंगे क्योंकि फिर हमारा एक गुणन अभाज्य गुणनखंड में नहीं आएगा ना। मैं आपको यहाँ पे दोबारा करके दिखाती हूँ, तीन से करके दिखाती हूँ अब आपको मैं। देखो तीन से हमने किया तो यहाँ पे तीन छः अट्ठारह, एक इधर चला गया, तीन छः अट्ठारह, दो इधर चला गया, तो तीन सत्ते इक्कीस, फिर एक इधर चला गया, तीन पंजे पंद्रह। फिर हम इसको तीन से करेंगे, तीन दूनी छः, फिर तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह। फिर हम इसको तीन से करेंगे तो आ जाएगा हमारा तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह। फिर तीन से करेंगे, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह। अब हम इसको पाँच से कर सकते हैं, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच एकम पाँच। ठीक है, हम छोटी संख्या से अगर स्टार्ट करें ना, अगर देखो दो से नहीं हो सकता तो मैं तीन से कर लिया तो हमारा वो जो है ना सही हो जाता है। हम पहले अगर बड़ी संख्या से कर लें तो फिर बीच में जो है थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है इसमें। या तो अगर मैं इसको तीन से स्टार्ट करती तो भी ये सही हो जाता है। यहाँ से अगर मैं तीन से करती हूँ, तीन तीन करके तो हो जाता है। ठीक है, अब हमारा जो आ गया है, कितनी बार तीन आए, एक दो तीन चार बार तीन है, तो हम लिखेंगे इसको एक दो तीन और चार और दो बार पाँच है। ठीक है, तो इनमें से हम एक एक निकाल लेंगे, तीन गुणा तीन गुणा पाँच, तो कितना आ जाएगा सबको गुणा करके पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस पंक्तियां हैं। पैंतालीस पंक्तियां हैं तो हर एक पंक्ति में कितने पौधे लगेंगे, पैंतालीस ही लगेंगे। तो अतः पंक्तियों की संख्या कितनी है, पंक्तियों की संख्या पैंतालीस और प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या पैंतालीस होगी। ठीक है, जितनी पंक्तियां उतने ही पौधे। ये हो गया हमारा प्रश्न सात और आठ। अगली वीडियो में हम करेंगे प्रश्न नौ और दस। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.